आज हम इस वीडियो के माध्यम से Client मैपिंग के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। अब से ब्रांच हेड स्वयं Client मैपिंग कर सकते हैं। ब्रांच हेड ब्रांच के जितने भी अनमार्क Client हैं, उन्हें एग्जिस्टिंग स्टाफ में मैप कर सकते हैं। इसके लिए ब्रांच हेड को कैपिटल सेल्स ऐप का नया वर्जन अपडेट करना है। ब्रांच टैब पर क्लिक करके डीसीआर रिपोर्ट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है, फिर डीसीआर वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे डिमांड सेक्शन पे क्लिक करने के बाद मार्क Client पे क्लिक करना है। ध्यान रखिएगा, अब से हेड ऑफिस से कोई भी बैकएंड से मैपिंग नहीं की जाएगी और ना बदली जाएगी। यहाँ पर जितने भी 100 परसेंट Client है, यानी कि ब्रांच में जितने भी 100 परसेंट Client है, उन्हें सभी कर्मचारियों में समान रूप से विभाजित कर देना, दिया जाना चाहिए। सभी Client को रूट के आधार पर मैप किया जाना चाहिए। यहाँ पर आपको Client का name, loan ID, centre number, product, client live है या राइट ऑफ है और जिस स्टाफ को अलॉट है उसका नाम दिया गया है। ध्यान रखें, यदि कोई भी कर्मचारी चला जाता है या किसी का ट्रांसफ़र हो जाता है तो ब्रांच हेड को उसी दिन अपने क्लाइंट्स को दूसरे स्टाफ को अलॉट कर देना चाहिए। यहाँ पर यदि आपको Client को फाइंड करना है जिसे आप अलॉट करने जा रहे हैं तो नेम के आगे जो एरो का साइन है उस पर क्लिक कर देंगे तो वह Client सॉर्टिंग ऑर्डर में दिखाई देने लग जाएगा। यदि लोन आईडी पे क्लिक कर देंगे तो जितने भी Client की लिस्ट है वो उसका सॉर्टिंग ऑर्डर में लोन आईडी वाइज दिखाई देगी। यदि सेंटर नंबर पे एरो पर क्लिक करेंगे तो सेंटर नंबर वाइज सॉर्टिंग दिखाई देगी। तो इस प्रकार आप उस Client को यहाँ से सॉर्ट कर सकते हैं और जब भी आप उसे अलॉट करेंगे तो उदाहरण के तौर पे हम आपको अलॉट करना बताने जा रहे हैं। सबसे पहले आपको उस Client को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट के लिए सबसे लास्ट में जो स्टेटस वाला कॉलम है उस पर उस Client के आगे क्लिक करना है ताकि वह Client सेलेक्ट हो जाए और ऊपर सबमिट बटन पे क्लिक करना है। सबमिट करने के पश्चात यहाँ पे मार्क टू के सामने जो ड्रॉप डाउन बॉक्स है उस पर उस स्टाफ को सेलेक्ट करना है जिसे आप वह Client मैप करने जा रहे हैं और अंत में सबमिट बटन पे क्लिक करना है। ध्यान रखिएगा, ये जो Client आपने सेलेक्ट किए हैं यह इस कर्मचारी को मैप हो जाएंगे। तो यह था Client मैपिंग के बारे में। धन्यवाद।